स्टूडेंस स्वाजम करने जारें इंगलिश की वर्कशीट नमर 70 और क्लास 9 आज की वर्कशीट का टॉपिक है इंटीग्रेटिट राइटिंग प्रैक्टिस इसमें आपको राइटिंग प्रैक्टिस के लिए दो पार्ट दिये गए हैं फर्स पार्ट जो है उसमें आपको डाइडी राइटिंग दी गई है और सेकेंड पार्ट में आपको स्टूरी राइटिंग दी गई है चले इसे देख लेता हैं समझते हैं इस वर्कशीट में आपको क्या कर दिये गए पोर्शन से सबसे पहले अपना नेम क्लास टीचर नेम डेट जरूर मेंचेन करेंगे उसके बाद ही अपने वक्षित स्टार्ट करेंगे राइटिंग प्रैक्टिस फर्स्ट में आपको डाइरी राइटिंग दी गई है और आपको 100-120 वर्ट में से कंप्लीट करना है इसमें आपको बोला गए कि imagine you are प्रशान्थ from a story in your textbook जो आपकी बुक थी उसमें आपको इस स्टोरी दी गई थी जो कि आपने पड़ी थी weathering the storm in Erisema ठीक है ऐसे ही आपको एक स्टोरी यहाँ पर उसी स्टोरी के based पर बोला गए कि आप प्रशान्थ हैं you have just arrived back to your village and found your family is alive and safe at Red Cross shelter आपको बोला गए कि मान लीजे कि आप जो हैं आप जस्ट पहुचे हैं ठीक है दुबारा अपने विलेज आए हैं और आपने देखा कि आपकी जो family है वो safe है कहाँ पर Red Cross shelter में as like a story जैसा आपने पढ़ा था है story में write a diary entry explaining your feelings when you saw them safe so आपको अपनी feelings लिखनी है जैसे आपने diary entry लिखनी है उसके साथ क्या करना है उसमें ये दिखाना है बताना है कि अगर आप होते हैं उस place पर तो आप कैसा महसूस करते हैं ठीक है और आप कोने प्रशान्त हैं you can also write about how you felt afterward looking at the living conditions in and around the shelter तो shelter के आसपास और अंदर जो living condition थी उसके उपर भी आपको कैसा महसूस हो रहा है आपको ये लिखना है ओके so diary entry में आपको start करना है dear diary okay और ये complete करना है then इसके बास second जो है writing practice 2 इसमें आपको story लिखनी है 100 to 120 words में इसमें आपको बुला गया है कि let us look at the picture आपको picture देखनी है given below and write a story based on what you see आप picture जो देख रहा है इसके according आपको लिखना है you can include your own characters but the setting has to be based on a super cyclone just like the one you read about in weathering the storm in L.S.M.A. okay so आपको इस picture को देखते हुए एक story लिखनी है और आपने जो super cyclone पढ़ा था उसी के according जो आपकी story थी weathering the storm in L.S.M.A. ऐसे ही आपको एक story create करनी है लिखनी है आप अपने according लिख सकते हैं character अपने according डाल सकते हैं पर इस picture को भी आप use कर सकते हैं okay so इसके बाद आपको covid appropriate behavior दिया गया है C.A.B. message wash your hands with soap in water regularly अपने हाथों को soap से और water से regularly wash करना चाहिए आपको किसे soap से और water से क्योंकि आपको covid से fight करनी है तो यहाँ पर question हम already read कर चुके हैं चलिए answer देख लेते हैं answer है आपका जो आपकी diary writing है इसमें सबसे पहले RSMA ठीक है then इसके बाद है Saturday 26 December 2020 तो किस दिन और क्या date है जरूर लिखे है उसके बाद time next line में और इनके बीच में gap जरूर देना है then dear diary so आपको इससे start करना है today when I came back to my village after the deadly storm I found my family is alive and safe at red cross shelter then I felt myself as a luckiest person in the world so यह जो आपकी story दी थी उसी पे based मैंने कुछ lines लिखी है जो आपको question में points दिये गया है उन्हें भी add के है उससे क्या हो गया है कि आपको बहुत जादा points खुद की दरफ से नहीं सोचने है आपको story और आपको जो heading दी गई है उसी में साब points ले सकते हैं okay आपके लिए जादा easy हो जाएगा क्योंकि exam में भी आपको जो heading दी गई हो दी उसमें से दो sentences already मिल जाते हैं कुछ points मिल जाते हैं जिसे आप उसको और extend करके और बढ़ा करके लिख सकते हैं तो यहां पर लिखा है कि today when I came back to my village जब मैं आज अपने village वापस आया था after the deadly storm जो deadly storm था उसके बाद I found my families alive मैंने देखा कि मेरी family जो है alive है and safe at red cross shelter और red cross shelter में सभी safe है then I felt myself as a luckiest person in the world तब मैंने अपने आपको महसूस किया कि मैं कितना lucky इंसान उस वक इस दुनिया में सबसे luckiest इंसान खुद को मैं समझ रहा था and they were too very happy to see me और वो लोग भी मुझे देखे बहुत खुश थे कि मैं भी जो हूँ अभी मतलब मुझे किसी भी देखा का हाम नहीं पहुचा I thank to God और मैंने भगवान को क्या किया thanks किया but I felt so bad for the living conditions in and around the shelter but यहाँ पे जो प्रशानत है वो क्या कह रहा है कि जो living condition थी उसको देखके मुझे बहुत बुरा लगा I took some help of others and start to clean the shelter after cleaning the shelter everyone felt more good to live at that place so यहाँ पे प्रशानत क्या कहता है कि मैंने लोगों की मदद ली जो भी वहाँ पर थे उन्हीं के help ली और shelter को clean करने की कोशिश की clean किया और उसके बाद लोगों को वहाँ पे रहना अच्छा लग रहा था क्योंकि जहाँ साफ सफाई होती है वहाँ आप जाद अच्छा महसूस करते हैं घर जैसे महसूस करते हैं then after आप देखेंगे कि सबसे end में आप अपना नाम लिखेंगे तो आपको name given है प्रशान तो आपको यही लिखना है यहाँ पर आपका यह जो first part है complete होता है इसमें आप चाहें तो all line भी add कर सकते हैं और चाहें तो इतना भी से लिखे complete कर सकते हैं क्योंकि बहुत सारे बच्चे बाद में questions करते हैं क्या मैं मैं इसके आगे क्या लिखूँ मैं इसके पहले क्या लिखूँ बाद में आपको शो किया है इतना portion भी अगर आप लिखेंगे तो भी enough है okay then next question भी हम read कर चुके चले इसका अंसर देख लेते हैं so इसमें आपको story writing करनी है सबसे पहले सुनीता's strong story ठीक है मैंने एक बच्ची जो है मतलब सुनीता नाम की एक बच्ची है ठीक है जिसके story हम यहां बता रहे हैं so उसकी strong story मतलब कैसे उसने situation देखी थी उसके साथ क्या हुआ था यहां पर हम उस story में discuss करेंगे okay so सुनीता was about 8 years old सुनीता 8 years old की थी living in Odisha and ready to end the school year coming home from school one day अब यहां पर उसका मतलब जैसे आप 9th से 10th में आते हैं तो आपको वो year complete होता है यसे सुनीता का भी वो year complete होने वालते है इसमें पढ़ रही थी और वो school से घर आ दी थी एक दिन she saw a dark blue grey cloud coming towards her house तो उसने क्या देखा कि एक गहरे नीले रंग का आसमान मतलब बादल जो है बहुत घने बादल है जो उसकी दरफ आ रहे हैं बढ़ रहे हैं it was weird because as a little kid she probably would not know what a super cell was इसे बिलकुल नहीं पता था क्योंकि वो एक बच्ची थी उसने इसके बारे में बहुत पढ़ा भी नहीं था साल की बच्ची थी छोटी सी बच्ची थी तो नहीं जानती थी कि एक क्या भयानक सा super cell है जो उसकी तरह बढ़ रहा है she saw her mom's car and then heard her yell sunita's name so यहाँ पर उसने अपनी mom mom की car देखी और उसने अपनी आवास सुनी कि उसकी mother जो है उसका नाम लेके उसे पुकार रही है it scared sunita because she was so loud and sad to get in the car now और उसकी mother जो है वो उसको चिला के उसकी आवास में बुला रही है sunita के अंदर आओ जली आओ तो वो डर गई कि अचानक से ऐसा क्या होगे कि जो उसकी mother वो चिला रही है और उसे बुला रही है तो वो आवास सुनती है और car की तरफ जाती है sunita did not know what was happening so she ran to the car and got it और वो car की तरफ भागती है उसे समझ नहीं आता बठाँ उसे पता है कि उसकी mother उसे बुला रही है और वो वहाँ पर जाती है her mom immediately started the car and told sunita to buckle up so sunita did and she backed out so उसकी mother कहती है कि अपना जो उसकी mother कहती है कि मतलब जैसे आपको safety rules बताते है तो उसकी mother भी बोलती है कि आपका ऐसा सा करना वो से follow भी करती है sunita and her mother went to the roof where her father and little sister waiting for them with safety materials so sunita जो है अपनी mother के साथ अपने च्छत पर roof पे चली आती है जहां पर उसके father और उसकी little sister क्या थे वहीं पर अविलेवल थे मतलब वहीं पर थे wait कर रहे थे उनका और सारे safety materials उन्होंने ले रखे थे her parents was trying to keep them calm अब उसकी जो parents थे सुनी ता कि उसको और उसकी sister को काम कर रहे थे मतलब कि वह घबरा है ना चोटे बच्चे हैं वह घबरा जाते तो इसलिए उन्होंने normal situation के लिए prepare कर रहे थे कि tension लेने के बात नहीं है आप अपने parents के साथ है काम रहे नॉर्मल रहे और एक दिन के बाद धीरे धीरे सब शांत होने लगा storm destroy each and everything like houses, roads, lights, trees and other things और यहां पह क्या हो जो storm था उसने सब कुछ destroy कर दिया था जैसे की houses, roads, lights, trees and other things this was the scariest moment of sunita's life and she hoped nothing like this happens every, ever again so यहां every नहीं, ever again है यहां पर आप वाय हटा लेंगे बाकी यहां पर sunita ने जब यह सारी situation देखी उसके बाद उसने उसके life का इस scariest moment था जब मतलब उसने बहुत साई चीज़े देखी थी और उसके बाद उसने वस यही उमीद की कि इसके बाद यह चीज़ कभी उसके साथ दुबारा ना हो ऐसा moment कभी दुबारा ना है क्योंकि बहुत भयानत था जिस situation में वो थी उस situation में जब कोई होता है तो उसके अंदर जो घबरहाट होती है उसके अंदर जो डैर होता है वो ही समझ सकता है बाकी लोगों के लिए वह बहुत नॉर्माल होता है तो यह story जो है ऐसी stories बहुत साई stories आपको देखने को मिलेंगी अगर आप किसी भी इसी किसी भी ऐसी situation से period विक्ति से मिलेंगे तो like earthquake और बहुत सारी ऐसे प्रकदिक आपदाएं है तो इसके बाद आपकी story complete होती है अब यहाँ पे pictures जो आपको दी जाती हैं उसके according भी आपको stories लिखने होती है तो आपको एक picture given थी उस according अगर देखें तो सारी चीज़े destroyed है तो यहाँ पे हमने यह sentence यूज़ किया है कि storm destroy each and everything like houses, roads तो अगर आप ध्यान से देखें तो picture इससे suit कर रहे हैं तो आपने picture का भी यूज़ किया है आपको जो given heading थी उसके according भी आपने इसे complete किया है तो यहाँ पे आपकी जो story यह complete होती है हमारे सभी answers पर जाकर अगर search करते हैं मुझी ताइस warrior तो आपको easily available होता है हमारा channel और उस पर आपको सभी question answers जो होते हैं written format में available करवाए जाते हैं description box में भी telegram का हमारा link दिया जाता है आप वहाँ से भी easily click करके हमारे channel के through जो है answers ले सकते हैं उसके लावा आपको वीडियो कैसी लगी comment करके जरूर बताएं like, subscribe और share करना बिल्कुल भी न भूलें